लो फ्रेंट्स वेलकम टू माई चैनल अली भाई परपर्टी ब्लॉग पर आपका फिर से स्वागत है अज फिर आपके लिए नहीं प्लोट का वीडियो लेका आये हूँ जो आपको आम गोला ओभर बीडी जानते हो येगा अब आप मजफर पूर के आम गोला अगर या बजा आप देख पा रहे हैं इस रास्ता से ये वाली प्लॉट किया हुआ है यहां से प्लॉट सालू हुआ है आएदम घर लेते हुए तो इसमें 20 से 12 फिट का रास्ता निकाला हुआ तो इसमें इस साइट से बूख हो गया हुआ है फ्रॉंट से सेकेंड प्लॉट आएगा जो 12 आपको रोट से होगा जश्ट ज्यादा अंदर नहीं है कि अपको अंदर का आपको दिखाते हैं कि अंदर का देख रहे हैं तो जो गाच देख रहे हैं यह वाला आपको प्लॉट मिलेगा और क्रीब एक कठ्था में 60 फीट इसका फ्रॉंट आएगा अंदर का वीडियो देख लिए हैं यही रोड आपको आगे निकल जाता है ऐसे गुमते हुए आपको चंदलोक वाला जो रोड है कलंबाग चोग से जो मोती जिल को जोडता है उस रोड में यह मिल जाता है तो बहतर प्लॉट है दो आदमी मिल के ले सकते हैं 30-30 फीट करीब फ्रॉंट आएगा 30 बाइ करीब 25.9 के असपास है इसका मेफ हम आपको सेर कर देंगे बहतर लुकेसन है एकदम 20 सीटी में उसी साब से रेट है अब हमसे वाटसब पे इसका रेट पूछ सकते हैं अगरिया बजार से आपको आमगोला रेलवे गुम्टी के पास आना है अब आद गुम्टी के पास से यह लेट आ रहा है जोस्ट यह आपको ओवर ब्रीज का यह फॉंडेशन देख रहा है पास में ही है और ओवर लुक आप तो देखी पा रहा है वह साबसे बहतर प्लॉट है और एग्रिमेंटर प्लॉट है जो एग्रिमेंट किया है लिए है वही प्लॉटिंग किये हो और दोस्तो रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करेंगे ताक कि आपको इस तरह का वीडियो देखने को मिलता रहे है जब भी आप लान करेंगे तो आपको ढूंड़ना नहीं परेगा प्लॉट मेरे चैनल पर आप आईए एक से एक प्लॉट मिलेगा हर जगा का प्लॉट मिलेगा हुआ का है और जैसा कि आप वीडियो अभी देख्था यहीं आमगोला आमगोला उन्फाट ब्रीज है अब यह वजार से आ रही है यह आमगोला ब्रीज है तो ब्रीज पर नहीं चाहर के यही वाली सर्वीस रोट में आप आएंगे यही सिधा स्टेट जाएंगे आप अदम रेलवे लाइन के पास में तो वहां से लेफ्ट आपको जाना है और ज़स्ट लेफ्ट है वह वाले भी प्लॉट आपको मिल जाएगा उसमें भी आपका साथ भाई 25.9 फिट है साथ फिट आपको 25.9 हो जाएगा डलवा रोट से और 12 फिट से 60 फिट फ्रॉंट हो जाएगा तो अगर एक कठा लेंगे तो आपको डबल रोट से मिल जाएगा जो दह दूर लेंगे उसको सेकेंड वाला प्लॉट मिलेगा तो इस आपसे बेटर प्लॉट है आप हमसे वार्से पे कंटेक्ट करेंगे तो उसका रेट आपको बता देंगे